हेलो एंड वेल्कम टू रेस अकैडमी उफीशिल सथ स्रीकल सरन उन्वस्टिय दाव सो रेस अकैडमी उफीशिल ते तो डास वागता है जेकर तुसी चैनल ते नवे होता चैनल नू सब्सक्राइब कर लो नाल दाव देकरो बेल एकाउन ते बाद तो बाद वीडियो सब्सक्राइब कर रहा है त्यनु तरीकली पोस्ट है सो ओदे विच तो अनुपता न्यूस लेबस आड़ होया इंडस्ट्रियल प्रमोशन ड्वेल्पमेंट दा एंड जड़ा तो दूसरा टैक्सेशन है राइट आता न्यूस लेबस पिछे तुसी आसे पास से देखी रह परवा चुक्या है टेक्सेशन ते भी कंप्लीट हो चुक्या है तुसी ओदे वास्ते रहे सकेड़िमी एफिशल दी एप्लिकेशन इंस्टाल कर साकते हो ते ओस नूँ तुसी वीडियो यहन के देख साकते हो अल्रेडी तो नो वीडियो दिना पीडियेफ मेल दियांगे ते जड़ा MC की हुआ है ओ मैं YouTube ते ही हमेशा जो MC की सीरिज हो दिया हमेशा मैं YouTube ते comment रख दा हो ता कि जड़े other institute यहां कि तो भी कोई होर पढ़ रहे है यहां free of cost पढ़ रहे है यहां material अल्रेडी तुसी कहा सकते फिनेंशली प्राब्लम हो दिया तो MC की सीरिज हो नना वा है ओ तुसी जोइन कर लेना रेस अकाडमी ऐफिशल दी एप्लीकेशन हा तुसी ओ जोइन कर लेनिया इंस्टॉल कर लेनिया बाकि सारे लिंक का जड़े description देवच मिले है ठीक है पाई है चेक कर लेओ पहला question की है पहला question जड़ा है पाई ते आना देना पढ़ना लगा केंदा as per maternity benefit act maximum period किनना गा for which any woman shall be entitled to maternity benefit shall be हुन ते आना देना चीजां समझो के maternity benefit act जिड़ा सी गा originally एक कदों आया 1900 काहट नू आया 12 दिसंबर 1900 काहट नू एहे implement हो गया सी गा यानी implement दा मतलब लगू हो गया सी 12 दिसंबर 1900 काहट उस्तो बाद यहे 2017 देवेच एदी amendment हो यानी 2017 देवेच जो major चीज हो या ओ की हो या maximum period नू लेगे यानी जेकर अपा ओरिजिनली देखिये according to maternity benefit act उनी सो काहट उरिजिनली ता ओरिजिनली बारा हफ्त यानी के जड़ा benefit मिल दा सी गया जड़ा मिल दा गा वुमेन नू जो benefit मिल दा बेसिकली payment दा ओहो केड़े section देवेच्चा ओहो section हैगा 5 ओह section हैगा 5 तो एहे चीज़ा बहुत important है मैं पहले दिन भी section पड़ा है जीगे नाल नाल repeat कर दा रहूंगा काफी सारे comment एहो जो भी आया दिया के सार इन पढ़ना क्यो जरूरी है जा इनना क्यों पड़ी है जो पहली वर से लिए बस एड़ होया वे ते कोशिश करो जिनना कोश मिल रहे है अगर तो आड़े दुमाग देवच पह रहे है ता प्लीज उन दुमाग देवच पाओ ठीक है कोई फाल तो जीज़ा मैं भी करवाऊन दा कोई शुकी पारहा अफते सी तो थोड़ा दे मैं होर एनू एक्स्प्लेण करदा त्या अन देनार अगर मैं थोड़ा जा कैटेगरी वाइस माम समझा हमा के जेकर मानलो लेडी फर्स्ट टाइम प्रेगनेट होई है फर्स्ट टाइम यानि प्रेगनेंसी दे दुरान उन्हें बेनिफि चाइल्ड बर्थ यानि आठ़ हमते पहला आपनार चाईल्ड बर्थ चाैल्ड नाम बेनिफिम इलेगेड猶्ड बागी एथ दोसरा एक कौस्ट बहुत इंपॉर्ट घर कि करांगे प्रेगनेट मश्ण ञी 3 मutable नेस्ट कुसे चाइल्ड नूँद्ब लीगली अगर उसने किसे चाइल्ड नूँद्ब कितां तरू नोट थें मन्त तो क्ट थें मन्त तो कट्ट थें अबूछ अब रिण्व messy नूँगा अब आप उरिजिनली तुसी कहा सकते हो के बाइलोजीकली जेकरी मदर नहीं हैगी बाट चाइल्ड दी केर वास्ते था बैनिफिट चाहीदा ता फेर रहनों बैनिफिट जेड़े मिलतागा ओहों मिलतागा जी बारा हफ्तें दा 12 वीक्स सो एहें चीज इंपोर्डेंट बन दिया होन एस तो बाद आ गया एक ता फर्स्ट टाइम प्रेगरेंसी है जेकर माननों दो या दो तो बद अल्रेड़ी चेल्डरन है गया ता भी बारा मिन्याद ही यानि आँ सौरी बारा हफ्तें दा जेड़ा बैनिफिट मिलताग 62 souvenasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasas एक पहले दिन question आया सीगा कि in case of death जेकर death हो जावे ता ओस case देवेच जो payment benefit मिलदागा ओहो केड़े section अधीर मिलदागा ओहो section तो हड़ाएगा 7 तो एक section हो रियाद कर लो नाल नल रपीट करिया होंगे बहुत वधी आ रहोंगे तो एक section हो रियाद कर लो जेड़ा के section तो हड़ाएगा 10 section 10 देवेच किया कि जेकर pregnancy ते कोई illness कोई बमारी होजे या terminate होजे pregnancy या miscarriage होजे ता ओस time ते जेड़ी leave छुटी चाहिए दिया ओस section के ड़ाएगा section 10 सो अपना section नाल नल रपीट करने है जिवेक सेक्शन जेड़ा पहला सी गा ओधेवेच ता शौर्ट टाइटल सी अब्रिवेश वगरा सी गिया किथे किथे maternity benefit act अपलाई होंदा ओस section दूसरे देवेचा section तीसरे देवेच की सी गा पाई जिथे आपड़ डेफिनेशन पढ पढ़ाया में पहले दिन राइट सेक्शन फाइवा जड़ी पेमेंट दी गल कर दा नॉर्मल maternity benefit act देदीन सेक्शन साथ देवेच जेकर इन दा केस ऑफ डेथ ऑफ वुमन राइट सेक्शन दास देवेच इलनेस ठीक है सो मेरे साफ दिना तुसी एह चीज सामझ रहे होंग ठीक हो गया होना maternity benefit act दे अधीन eligible कौन है eligible कौन है सिद्धे जी गला जेकर माननों तुसी किसे establishment किसे company किसे organization देवेच जौब कर रहे हो एंड जौब तो हड़ा है माननों पर दासिया वीद नहीं हुए उस तो बाद तुसी कहूं पर मैंनो चुटी चाहिए दिया मैं pregnant है रा किता ही होवे असी देन ता कम कीता ही होवे सो क्वास्टन ए भी पुछा जा साकता के maternity benefit act दे वास्ते अलेजीबल कौन है एक साल दे अंदर किसे establishment देवेच लगा तार असी देन तो हड़ा काम होना चाहिए असी देन ता कम यानि की होना चाहिए गा जैकर असी देन ता तो अलेजीबल हूँ यह नहीं हागा भी दास्त पंदना जने पहला जोब आजी लगी है तो नाल दीन हो तुसी कहा दो कि मेंनू maternity benefit act मेल जह नहीं मिल साकता है तो ही है कि दा condition of 80 days of employment in the 12th month immediately proceeding the date of benefit has been made an eligible condition eligibility condition for getting कि दे अंदर होगा और तो अब्स नहीं गाला के maternity benefit act दे अंदर ह अंसर ता ही सुखा, question ता सुखा बन गया पर question उल्टा करके भी पुछा जा सागदा कि according to maternity benefit act the condition of how many days of employment in the 12th month immediately right so इस तो बाद उसी जिक्रांसर लाओंगे तफरो अह असी दिना दा लाओंगे सामझे लागी पर चलो इस तो बाद आ गया the in the maternity act an inspector is appointed under which section हालांके section आप ओही ओही पढ़ांगे जो important है section आणनो याद करोना मेरा तरीका गा एक teacher दा काम की हुंदा तो आड़े खाने दिविच पोना दमाग जड़े तो आड़े गया उनना दिविच मैं चीज़ां अपने पादूंगा practice तो आड़ा करना याने कि तो आड़ा हक है practice तो आणनो करनी पोगी बाकि में ओही चीज़ां मैं जिनना आप देवलो करवा सकता मैं हमेशा चाहे पटवारी है चाहे cooperative bank चाहे उस्तो पहले ऐसा ही सी गा चाहे math चाहे reasoning चाहे history चाहे policy या पॉलेटी या पॉलेटी ती आर्टीकल दी वीडियो देखो राइट राइट त section दूसरा section तीसरा section 5 मा section 7 सेक्शन 10 मा किने फरीकर लेकर कर लिया section 14 बीक याद रख्यो के inspector दी appointment एह है कि जह microscopy definition पुछी जावे कि innsपटर दी definition आ 회 Magnific definition ने kenे Iで section 34 किॉ06 सारी यह definitions ने राइत हो गया इस तो बाद आ गया कि इन्दा तिल वट एज ओफ द चाइल्ड विल अ मदर गेट टू नर्सिंग ब्रेक्स इन्दा कोर्स ओफ हर डेली वर्क कदो तक जड़ा एज याने कि चाइल्ड दी जड़ी एज तिल वट एज ओड़ी एज होनी चाहिए दिया जीदे वेच मदर दो नर्सिंग ब्रेक्स लेया सकती है इन्दा कोर्स ओफ डेली वर्क तब पंद्रा मन्थ बाकी मैं उही गया किन्या कि जड़ू थ्रेटिकल पोर्शन में एक वरी मेगा सेशन भी लगाऊंगा जीदे वेच मैं कोशिश करूँगा कि तो अड़ी थ्रेटिकल चीजा जो कंसेप्ट बेस्ट चीजा उन्हान उपड़ा ओंधी कोशिश करूँगा तां कि तो अन्हान होर भी फैदा हो जावे राइट आसो किन्ना एज होनी चाहिए दिया पंद्रा मन्थ इस तो बाद आगा जी अंडर दा मेटर्निटी बेनिफिट एक्ट एक वोमेन एंप्लाई वोड़ गेट अ मैडिकल बोनस उन्हों मैडिकल बोनस किन्ना मिलदागा ओह मिलदा जी रूपीज 3500 रूपीज 3500 तो याद रखनागा बहुत जादे इंपोर्टेंट है ठीक हो गया जे मानट होना प्री जो कहाँ हों दे प्री चायल्ड बर्थ या पोस्ट चायल्ड बर्थ जे कर उन्हों मैडिकल बोनस ऑल्रेडी मिल रहागा जा फ्री अफ कौस्ट नुनु चीज़ा मिल रहे हैं जड़ियां जी मैपनेडिकल इंसुरांस वगरा होंदागा तब medical bonus जेड़ा हो employer द्वारा जेड़ा नौकरी दिन दागा, ओधे द्वारा refuse भी किता जा साकतागा, ए medical bonus इन दा case of maternity benefit देवेची मिलूगा, वैसे नी, जे कर तुसी medical, कोई भी medical जी में पच्छुटी ले लेने, आए नी हागा कि ओधे अधी इन्हे medical bonus मिल रहे है, बस under the maternity benefit act ही मिलूगा, राइट हो गया, तो ए चीज नूँ तुसी ते आण दिनाल सामजना गया, इस तो बाद आ गया, when did maternity benefit act 1961 come into force, तर कदू होया पई 12 December 1908, implement कदू होया, 12 December 1908, याद रखना है, बहुत important, इस तो बाद आ गया, which section of the maternity benefit act 1961 deals with the right to payment, right to payment of maternity benefits, याद रहे जूगा, right to payment अप पड़ेया, हुन ही पड़ेया, section 5 of the maternity benefit act 1961, section 5, याद रखना है, जेकर right to payment in case of death लिखेया हुनदा, in case of, जेकर इथे death लिखेया हुनदा, फिर केड़ा section हुनदा, फिर हुनदा section 7, फिर हुनदा section 7, ते जे छुट्टी दिगल कीती हुनदी, leave for illness, right, या miscarriage या termination ता फिर section 10 आया हुनदा, नाल दी नाल ही रिपीट करना है, एस्तो बाद आगया देखलो, केंदा which section of the maternity benefit act, deals with the payment of maternity benefit in case of death of a woman, ता section 7 आज हुनदा section 7, maternity benefit act 1961, एस्तो बाद आगया section 28, हुनदा याद नहीं हुनदा, पर आप याद करलांगी, हौली हौली, section 28, maternity benefit act 1961, deals with the power to make rules, power to make rules, okay हुनगे, power to make rules, section 28, एस्तो पहला section 14 आया सी, जड़ा inspector नो पॉइंट करदागा, राइट हो गया, section 10, section 10 किया, of the maternity benefit act 1961, leave for miscarriage, कला एह नहीं हेगा, मैं कट्टे आता, answer ही हो सकदा, पर कट्टे आता, क्योंके नीचे में नुपता answer हो भी पया, कि या, कि या, कि या, leave for illness, leave for illness मिलनी है, rising out जड़ी होंदी है, during the pregnancy, delivery, premature birth, और child miscarriage, जहाँ, medical termination of the pregnancy, right हो गया, so जे कर एह होंदा गा, ता, leave for illness, right हो गया, उस बास्ती मिलनी है, ते केड़ा section 10 हो गया, इस तो बाद आगे, ता, maternity benefit act 1961, apply कि थे होंदा गा, हुन याद आगे होगा, कि जे कर आप section पहले दी गल करिये, ता, section पहले दी विच ता, short titles वगेरा, जे कर आप section दूसरे दी गल करिये ता, उत्थे आया सी गा, application section दूसरे दी तहत, आप पड़े आ सी, कि पाई ये apply किथे किथे होंदा गा, ते फिर किथे किथे होंदा, उनना दी definition हो जड़िये सी गिया, section तीसरे दे विच सी, जी देवाच्छ, appropriate government दी definition हा, child दी definition हा, miscarriage दी definition हा, delivery दी definition हा, establishment दी definition हा, state government दी definition हा, factory दी definition हा, mine दी definition हा, plantation दी definition हा, ठीक है? सो कहन दा मतलव किया के section तीसर देविच सारी डेफिनेशन और कित्थे कित्थे apply हुंदा ओही चीज जा factories, mines, plantation, shops, establishments and establishment where person are implied for the execution of equestrain or acrobatics सो एह सारी चीज जड़िया है तो अन्नों मिल दिया पाई 1900 काहट Maternity Benefit Act देविच तो all of above answer आ जोगा इस तो बाद आ गया an employer, an employer आ गया question ओही जो मैं पहला गलत सी के employer जड़ा may refuse कर सकदा to pay medical bonus किनू? to a woman worker who is under maternity benefit if if the employer provides prenatal and postnatal care free of charge जेकर ओह एहे दे रहागा तो obviously जड़ा medical bonus होदा refuse हो सकदा employer यानि के refuse कर सकदा, बाकी फिर मैं कहिना है कि कुछ concept based question हो दिया है यह मैं already तो अन्नों एक mega session देविच कराऊंगा, do not worry right हो गया, इस तो बाद आ गया next question है केंदा a woman suffering from illness एक woman जड़ी illness तो सफर कर रही है, rising out of pregnancy, delivery, premature birth of child or miscarriage, shall be allowed to an extended maternity benefit act ता एक एड़ा section अपला section 10 की पड़े है, ने तो उसी section 10 दे according है पर उदा benefit येड़ा maternal benefit उन्हों extend कीता जा सकदा एक month वास्ते Maternity benefit act येड़ा है उन्हों एक month वास्ते extend कीता जा सकदा And I think 2017 amendment देता है तैनों 3 month अभी शायद कर देता गया ये मैं confirm कर दूँगा next video वेच्च ता ए तुसी पढ़ लो पाई के 1 month तक वास्तेंड कीता जा सकदा Next आ गया, can an employer, employer जो job दिन्दा गा, employer जो job दिन्दा गा, केंदा वो terminate कर सकदा की टर्मिनेट कर सकदा, services of women, जड़ी women दी services आ, उनू की कर सकदा, terminate कर सकदा Who has gone under maternity leave, जेकर maternity leave किसे मतलव लई हुई है, किसे ने maternity leave लई हुई है, किसे female, obviously गाला Under the Maternity Benefit Act 1961, तक की जड़ा job दिन्दा, यानि employer ओस दी job नू, ओस दी service नू terminate कर सकदा गा, नहीं कर सकदा The employer cannot, cannot discharge or dismiss her during the period of normal manner, आ normal manner बहुत पढ़ना जरूरी है Normal manner दा मतलब, जेकर उन्हें कोई भी misconduct नहीं कीता, कोई भी fraud नहीं कीता, कोई भी ऐसा कम नहीं कीता, जो organization नू नुकसान पचावे, जा rule and regulation दे अंगेंस्त होई, ता employer cannot be dismissed or discharge Right होगे, तो मेरे साफ दनल तुसी ऐस चीज़नों समझ रहे होगे, तो बहुत important है के benefit जदो maternity leave ते already woman है गिया, तो time period ओस नू terminate ओस दी services नू terminate नहीं कीता जा सकदा बस during the period of normal manner, normal manner misconduct नहीं होना चाहिए, हाँ misconduct होगा, तो obviously गलावनों dismiss भी कीता जा सकदा, discharge भी कीता जा सकदा, तो यह वी question मैं करवाओंगा, do not worry next question, केंदा जेकर woman, who a woman legally adopts a child, आगया, पहले question देवेची क्राया थी, के जेकर legally adopt करदी किसे child बिलो दा age of 3 month, आवी याद रखना, पुचा जा सकदागा, बिलो दा age of 3 month, shall be entitled to maternity benefit from the date, date of the child is handed over to the adopting mother for a period, how many weeks under the provision of the maternity benefit act? बहुत important है, तो ही चीजां के पाई, amendment दो ही अरस्तारा देवेच होई है, तो एदा 12 month है, जेकर adopt कीता, यानि legally adopt कीता, biological हो मदर नहीं है कि, तो जेकर 3 month है, तो हो कट ओधी उमर है कि, तो 12 month है, तो यह first time pregnancy है, तो obviously गला, 26 month है, ठीक हो गया, इस तो बाद आगया, ओही question जो मै दस्या सीगा, के next ही question हो, के 2 or more than 2 surviving children under the provision of maternity benefit act amendment दो है रस्तारा, ताम ही 12 month दा ही है, ताम ही 12 month दा, sorry 12 month कह गया, 12 week दा यानि के benefit मिल दागा, ठीक है, what is the total period of maternity leave, admissible for a woman imply having 2 or more already, 2 or more 2 surviving children जेकर होवे, ता first time दे है, चब्भी हफते, चब्भी हफते हैं देफे चोगी 8 हफते जड़े pre child birth है, या फिर उस तो बाद जो rest रहे गे, तो 8 जाने के 18 जो post child birth है, ठीक हो गया, मेरे साव दिनल तुसी यह इस चीज़नों समझ रहे होगे, ठीक हो गया पई, एस तो बाद आगया, according to the maternity benefit act 1961, where a woman employee is guilty of any gross misconduct, आगे न, के जेकर misconduct होंदागा, जेकर fraud होंदागा, जेकर flawed होंदागा, guilty, जेकर पाई जान दिया woman employee, during the maternity leave, चाहे maternity leave लई हुई यह था, employer की कर सकतागा, employer cannot dismiss, नहीं, कर सकता, employer may dismiss or discharge her, पर answer लौन तो पहला, काली कल दिविच अंसर नी लौन थल्ले अल उप्शन पड़ो, थल्ले अल उप्शन थोड़ा जा होर advance दिविच जा रहे है, answer थल्ले अल, आवी answer हो सकता, पर थल्ले अल दिविच आता चीज लिखी लिख कि दा, employer may dismiss or discharge her and even deprive her of the maternity benefit or medical bonus of both, यानि कि उदा, जो medical bonus हो उसनो भी deprive कर सकता, maternity benefit हो उसनो भी deprive कर सकता, discharge कर सकता, जाहां फिर, जो भी, मतलब, dismiss अपकेनिया, भी उसनो job तो कट सकता, राइट होगा, जेकर, dismiss, जेकर, misconduct होंदागा, राइट होगा, दा, तोटल पीरिद of maternity leave, admissible to a woman imply under the maternity benefit act 1961, ता आपा की कहांगे, बारा मी ने, बारा मी ने, according to the maternity benefit act 1961, ते जे इत लिखे होंदा, latest amendment, according to amendment, amendment, 2017, ता आपा चबी मी ने, चबी हाफते कहांगे, चबी हाफते कहांगे, राइट होगा, बट एह question controversy विच भी जा सकता, क्योंके, according to amendment act 1961 नहीं है, ता हुण ओदे विच भी चबी हाफते लिखिया होंदागा, पर amendment हुई है पाई, ता थोड़ा या question दे विच घडबड कहा सकते हूँ, amendment दो है रस्तारा लिख देंदा ता ज्यादा वदिया सी, ते जा फिर इत्थे लिख देंदा, कि original 10 पाई, originally किनने हाफते पहला मेल दे हुण चबी हाओ अटगाला, ता एदा अंसर तोसी चबी ही ला सकते हूँ, ठीक है, मैं तो नो समझाओना सी समझाता, कैंदा state objective किया, state the objective of maternity benefit, मन्तव किया, motive किया, to regulate the employment of women worker, उन्ना नू regulate करना employment of women workers in such establishment, यानि organizations for certain period before or after child birth, obviously कहला ओस चीज़ नू प्रमोट करना वास्ते, क तो नो benefit मिलूगा कि women workers जड़िया, ओहो employee यानि के employee बान ज्यादा work करना, इस करके, उस दा मेन मोटीवे ही या, उन्नो regulate करना, राइट होगा, तो पहला ही option दा राइट बन गया, ठीक हो गया, एस तो पहला question पढ़ देंगा, तो मैं दास देंना कि पाई, जड़ी magazine, magazine में telegram group जड़े, जलाई अगस्त हो गया, जून जलाई हो गया, उन्ना दे magazine में already free of cost share करते सीगे, क्योंके उस टाइम पटवारी दा paper सीगा, तो मैं share करते भी चलो, कोई ना पढ़ लो यार, ठीक है, तो ओहो तुसी magazine ज़रूर देखने, थोड़े वास्ते भी बेनेफिट हो साग जड़ा next month है, जड़ा latest magazine है, जड़ा next month है, जड़ा latest magazine है, जड़ा already launch on हो चुक्यागा, ठीक है, यानि आज चुक्यागा, तुसी ओनू PDF form देविच लेना चौने हो, तो तुसी एस ते message कर साकते हो, पाई, 86, 95, 68, ता तो अनू PDF आ जोगी, बस तो अनू एक number देता जाओगा, जितने तुसी payment करने है, screenshot पे जना उस्तो बात अनू magazine मेल जोगा, हाँ, magazine दा जेकर तुसी demo देखना चौने, magazine बहुत खतरनाक, बहुत वदी है, बहुत त्रीक के ज़ना बना टेलिग्राम ते नहीं मिल रहा है मानलो, क्योंकि पिछा चले आ गया होगा, टेलिग्राम ते तुसी इस्थे भी मानलो, पहले मेनो demo देता हो, जाच गया था, screenshot पे जो payment, पञ्याकर पे जना पे जना होगा, ओ तो अनू इस्थे message करोंगे, अपने अपने आप तो अनू reply मे यानि के cancelled एथे तुसी लेख साकते हो, असान पाशा, समझन वास्ते, की कान दा, right of woman imply, जड़ा woman imply the right है, का दा, to receive maternity benefit, to receive maternity benefit, वो cancel हो साकता, will be cancelled, क्यों, she has availed this benefit more than three times, जे करो benefit 10 वार तो ज्यादा ले रही है, नहीं पाई, ठीक है, she is not of good behavior in the organization, नहीं, ठीक है, इस तो बाद the woman has started working in another establishment or organization, during the period of her maternity leave, यानि ए नहीं हैगा, कि जे कर तुसी maternity leave थे छोटिया ले लिया, छोटिया तो अन्नो मिल गिया थे करे बैठ के तुसी कुई online academy जोईन कर ली, कुई online work कर लिया, जहां किसी होर establishment, किसी होर organization दो उसी काम कर लागे, तो हाद जड़ा benefit है, तो हाद आजूगा, C option आजूगा, ठीक है, मैं फिर कह रहे हैं कि जे कर तुसी theoretical portion पढ़ना चानों, खास करके चलो ही ता मैं, फिर भी यह थे बहुत वदितरी के दिना कराई जाना है, जे कर तुसी industrial promotion, जो development, MSME वगरा पढ़ना चानों, पूरी detail देवे, चौल रेडी मैं, application देवे चीज है, PS special test series, काफी time तो, जड़े बच्चे कह रहे है, PS special test series, काली लाँच हो रही है, ठीक है, अक्साइज दी after 5 होगी, क्योंके पटवारी मेंच थोड़ा जोर लग गया होया, चारो, तक, dash means, in relation to an establishment, being a mine and establishment where and persons are implied for the execution of equestrain, acrobatic and other performances, the central government in relation to any other, की आह statement तो पड़ी पड़ हां जी, पड़ी पड़ी लाग दिया, याद करो, उह प्रहला दन, जदो अपना एस MCQ series नो स्टार्ट कीता सी, ते section 3, section 3 दे पहले ही close दे वेचापा चीजा पड़ियां सी, appropriate government definition पड़ा इसी, appropriate government definition यानि जो center government law गरा बनाओ दिया, जाए कहल भी उन्ना establishment उन्ना माहिना दी ग means in relation to an establishment being a mind or establishment where persons are implied, जिते person imply, यानि implied किते जान देगे, ठीक है, so, oh, central government and in relation to any other, यानि establishment ते central government दे विचे, जो relation है, appropriate government, जो government law गरा बनाओ दिया, सारा कोश एना ते apply होंदा, अपना पड़े होया, so, appropriate government is the right answer, चीख हो गया, so, आहां सीगे पाई, बहुत सूने question, ते मैं कोशि मैंनों जो मिलूगा, मैं तो नो पड़ा होंगा, right, maximum तो कोशिच कर दा कि मैं आपने MCQ बनावा, जे कर मैंनों आसे पास मिल दे, obviously किला आपनों करने चाहिए, क्योंकि मेरा मने ना किया, क्योंकि मेरा मने ना किया, क्योंकि मैं किस तरीक किदा लेवल पुछा जाओगा, कि मैंना लेवल नीमा चक साग दिया, कोश भी पोच साग दिया, so आपका कोशिच की करने के maximum तो maximum आपका ओही चीज़ पढ़ जी जो आसे पासे का टोगा डप ही है, जहां maximum तो maximum question ओहो जो अल्रेडी मैं तो नो करवा रहे हैंगा, right, तक उन्हान नों बहतरी न डांग दिना ता ओविसली गला मैं करवाओंगी करवाओंगा, खानने देवे चो पैनगे, बट रपीट करना एंड रवाइज करना तो हड़ा काम है, so thank you very much बाबा मेहर करे, चारदी कला चोर इस दिर्कना पढ़दे रहो होते, बाकी math, reasoning, बाकी होर्विस, विजक्ट मैं, बहुत तरीक करते, बाद तो बाद वीडियो शेर करो, thank you very much.